नमस्कार दोस्तों आज की हमारी रेसिपी है दाल बाटी चूर्मा और तर्पोले तो यह हमारे राजस्थान की प्रशिद रेसिपी है जिसको लोग बहुत चाव से शौक से खाते हैं बहुत सौक से बनाते हैं गैस्ट आते हैं तो भी हम दाल बाटी चूर्मा बहुत सही शौ यह आप जरूर धर पर ट्राइ कीजिए क्योंकि बहुत जल्दी बन जाएगी और इतना टेस्टी बनेगा कि आप अंगूलिया चाठते रहे जाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कु हमने यहाँ पर 1 किलो आटा estas लिया है ऐहां पर हमने मोटा अठा लिया है धोड़ा और इसके अंदर 150否 क्राम घी और खीर को हातों से अच्छा से मिक्स करेंगे बहुत अच्छा से मिक्स करेंगे और यह जो चूर्मा हम आज बनाएंगे इसमें जितना अच्छा घी ढालोगे उतना ही टेस्टी चूर्मा बनेगा चोकि हमारी राजासानी डिश बिना घी के अधूरी रहती है हमारे राजासान में की बहुत ही शौक से चाव से खाया जाता है और घी से खाने का टेस्ट जो है बंद सके जो अच्छे फिलिक्स हो गया है अब हम इसमें थोड़ा-खोड़ा पानी डालते हुए और आटा गूंदना शुरू करेंगे ध्यान रखना है हमें फोड़ा-फोड़ा डालना है एक दम से पूरा पानी हम इसमें नहीं डाल देंगे क्योंकि हमको टाइट आटा लगा करके तयार करना है क्योंकि छोड में के लिए टाइट आटा की जरूरत दीए इसले हम टाइट आटा लगाएंगे। आप हम ठील लेंगे लेए और तो पो अगा इंस्टैंट ही बनाना ही तो पिर हमी में लगाले आते को तो से अर्धें को सेट हो भी यह च्याग के डिये करें यहने राणी कि नहीं दूर्से अगै articulate ya नोटी बनाने के बाद इस culture होती है काटा चमाच उसकी हम मर चेद कर देंगे इसमें हम शेदी प्रफबस से कर रहा है कि हमने जो रोटी बनाई है यह बहुत ही जाड़ी और मोटी रोटी बनाई है यह सिकते टाइम अंदर से कच्ची नहीं रहा है इसलिए हम इसमें जग़े तेक चेद कर देंगे ताकि वो अंदर से भी अच्छे से सिखे और इसमें डोट-डोट करने के बाद हम इसको गरम तववा करके हमने रेडी कर रखा है इसको गरम तववे पे डालतेंगे और एक साइड से फूरा गचा रखेंगे तरह से हम सारी रोटियां पना कर रेडी करेंगे देखहें रोटी दूसरी साइड से अच्छे से सिख लेंगे इसको अच्छे से से करेंगे और ये सिखती है तब तक हम तववे पे दूसरी रोटी डाल देंगे ताकि वो रोटी एक साइट से सिखना शुरू हो जाए तो देखें हम इस तरह ऐसे रोटी को अच्छे से से शेक लेंगे रोटी अंदर से भी कच्ची नहीं रही है बिल्कुल से सही बन गई है इसी तरह हमने सारी रोटीया बना करके तैयार कर ली है अब इसके हम छोटे छोटे टुकडे कर लेंगे सारी रोटीयों के छोटे छोटे टुकडे करके हम तैयार करेंगे हाँ पे सारी रोटीयों के छोटे टुकडे कर ली हैं और यह ठंडे भी हो गए हैं अब हम इसको जाग में पीस लेंगे जार में चूर्मा पीसता है, इतनी देर हम चीनी को तयार करते हैं, यहाँ पे हमने 750 गराम पतली वाली पूरा चीनी ली है, और इसको हम छान लेंगे, अच्छे से छान करके इसमें जो मोटे टुकड़े हो निकाल देंगे, अफिर उन रुप्रेश कर देंगे, और इसको छान चूर्मा पीसा है, उसको भी अच्छे से छान लेंगे, ताकि वो और भी सादा टेस्टी लगे, इसी तरह से हमने सादा चूर्मा पीस लिया है, और चान करके रेडी कर लिया, अब हम इसको हातों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और मैं आपको मेंशन करना भूल गई, अच्छा फ्लेवर देखुत का, यहां पर हमने चूर्मा अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसमें हम आधा किलो घी, उपर से डाल देंगे, में तो मूमें पानी आ रहा है इसको देखके, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, हम इसके अंदर घी को, यह हमारा चूर्मा तो अल्मोस्ट बनके रेडी है, आप इसको अच्छे से मिक्स करके हमें बस इसकी, आप जिस चीज से गार्निश बना चाहिए उस चीज से कर सकते हैं, आप इसके अंदर काजू भी एड़ कर सकते हैं, बादाम एड़ कर सकते हैं, पिस्ता एड़ कर सकते हैं, आपको जो पस को कैसे इसी तरीके से बना सकते हैं तो आप पार्टी का जो वीडियो है उसके बादाम के साथ गार्णिश कर देंगे इसी के साथ हमारा टेस्टी डिलिशिस मीठा चूटमा तयार है आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें कुछ समझ में नहीं आए तो कमेंट करके जरूर पुछे